हेलो एंड वेलकम बैक. तो आज के वीडियो में हम आपको एक अलग ही टॉपिक के बारे में बताएँगे। निन्यानवे परसेंट लोग नहीं जानते हैं गैस एसिडिटी से तुरंत पाए आराम। पुराने से पुराना गैस और कब्ज की समस्या से पाए राहत। जानने से पहले चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर करें। आज इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ गैस और एसिडिटी का एक परमानेंट सॉल्यूशन। आज के इस वीडियो में मैं आपको दो चीज़ बताऊँगी। पहली चीज़ है एक टेक्निक उपाय और दूसरी चीज़ है एक होम रेमेडी। इन दोनों चीज़ों को अगर आप अपना लेंगे तो उससे आप किसी भी तरह की और कितनी भी पुरानी गैस और एसिडिटी को हमेशा हमेशा के लिए दूर कर सकते हैं। और अगर आपको एसिडिटी रहती है और इस चीज़ को आप कर लेते हैं तो उससे आपको दो मिनट के अंदर आराम भी मिलना शुरू हो जाएगा। बिना किसी देरी के इंटरेस्टिंग वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं इन दोनों चीज़ों के बारे में पूरी डिटेल में बताते हैं। हाइड्रोक्लोरिक एसिड का काम होता है हमारे खाने को हजम करना, उसको पचाना, लेकिन अगर ऐसा लगता है तो उसकी वजह से हमारे अंदर एसिडिटी बढ़ जाती है और सारी प्रॉब्लम हो सकती है। एसिडिटी क्यों हो जाता है? बहुत सारी आदतें हमारे अंदर ऐसी होती हैं जिनके कारण से अक्सर गैस की प्रॉब्लम हमारे अंदर क्रिएट होनी शुरू हो जाती है। अगर आप मसाला खाते हैं तो उसकी वजह से भी हो जाता है। अगर आप सुबह सुबह खाली पेट चाय कॉफ़ी का इस्तेमाल करते हैं या दिन भर चाय कॉफ़ी का ज़्यादा इस्तेमाल करते रहते हैं तो उसकी वजह से भी आपके अंदर एसिड ज़्यादा बन सकता है। ज़्यादा देर तक खाली पेट रहने से भी आपके अंदर एसिड ज़्यादा बनता है। खाना कम खाने की वजह से भी होता है। बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो सुबह नाश्ता करके जाते हैं और रात को आके खाना खाते हैं, तो ऐसे लोगों का सारा दिन पेट खाली रहता है, बीच बीच में चाय भी पीते रहते हैं, तो इन सब चीज़ों की वजह से अक्सर गैस बनना शुरू हो जाता है। एसिड को कम करने के लिए अक्सर हम लोग एंटासिड मेडिसिन्स लेते हैं। इस तरह की दवाएँ हमें आमतौर पर आराम दे देती है, एसिड को कम कर देती है, लेकिन लॉन्ग टर्म आराम हमें नहीं मिलता है। जब तक आप इनको खाते रहते हैं आपको सुकून रहता है, जैसे ही कुछ छोड़ते हैं प्रॉब्लम आपकी कहीं वहीं वापस आ जाती है। तो फिर परमानेंट सॉल्यूशन क्या है? एसिडिटी और गैस से परमानेंट राहत कैसे मिलता है? तो सबसे पहले तो आपको इसके कारणों को बदलना होगा, इसके कारणों से बचना होगा। सबसे पहला काम आपको करना है अपनी लाइफ को सुधारने का प्रयास करना चाहिए, क्योंकि जब तक नहीं बदला जाएगा तब तक आपकी बीमारी की जड़ भी नहीं जाएगी। इसके बाद दो ऐसी चीज़ है जो कि अगर आप अपना लेंगे तो आप हमेशा हमेशा के लिए हंड्रेड परसेंट अपनी इस गैस और एसिडिटी की प्रॉब्लम से छुटकारा पा सकते हैं। टेक्निक क्योंकि मैं अभी आपको बताने वाली हूँ। और दूसरी चीज़ है एक होम रेमेडीज़। इसको बनाने का तरीका और खाने के तरीका भी मैं आपको अभी बताऊंगी। सबसे पहले बात करते हैं ब्रीदिंग टेक्निक के बारे में। दोस्तों, बहुत सारी ब्रीदिंग टेक्निक्स होती हैं जो कि आपको अलग अलग तरह की प्रॉब्लम में रिलीज प्रोवाइड करती है।
जो कि आपके पेट के अंदर बनने वाली गैस से राहत का काम करता है। और अगर आप इसको एक्टिवेट कंडीशन में करते हैं तो आपके पेट के अंदर बनने वाली एसिड और एसिडिटी को रिलीफ करने का काम करती है। इस टेक्निक को आपको रोजाना दिन में दो से तीन बार ट्राई करना है। और अगर आप इसको अक्यूट कंडीशन में करते हैं, अचानक से आपको बहुत ज़्यादा एसिडिटी और गैस हो रही है, उस समय अगर आप करते हैं तो फ़ौरन आराम आपको मिलना शुरू हो जाएगा। इसको करने के लिए आपको क्या करना है, आपको सबसे पहले एक कंफर्टेबल पोजीशन में बैठ जाना है। घर पर ऐसे ही आप एक चेयर पर बैठ जाइए और उसके बाद आपको क्या करना है, आपको अपने मुंह से सांस को लेना है, अपनी नाक से निकालना है, आपको अपनी जीभ को राउंड शेप में बनाना है। उसके साथ करते हैं, उसको दो तीन बार रिपीट कर दें। मतलब अपनी जीभ को राउंड शेप में करके मुंह से सांस लेना है और नाक से निकालना है। ऐसा आपको दिन में दो से तीन बार आप इसको कम से कम जरूर करिए। इससे जो आपका गला है यहाँ से लेकर और आपके पेट तक आपको ठंडक का एहसास होने लगता है। आपकी पेट की और आपकी सीने की खाने की नली के अंदर को सूट कर देती है, जो कि आपके एसिड को बनाने का काम करते हैं। आपका काम हो जाता है। दूसरी चीज़ है घर में जिसको बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है। इस होम रेमेडी को अगर आप पीते हैं तो जो मैंने अभी आपको बताई इसके साथ में इस्तेमाल करना शुरू कर देते हैं तो आपको गैस एसिडिटी में आराम मिल जाएगा। इस रेमेडी को बनाना बहुत ही ज़्यादा आसान है। सिर्फ दो चीज़ों की ज़रूरत है आपको। इसके लिए ज़रूरत पड़ेगी, पहली चीज़ होगी अजवाइन और दूसरी चीज़ है काला नमक। आपको क्या करना है, आपको एक टीस्पून अजवाइन लेनी है, उसको तवे पर डालकर हल्का सा गर्म कर लेना है। इसके बाद एक चुटकी काला नमक और एक चम्मच अजवाइन और काला नमक डालकर आप मुंह में डालकर ऊपर से आप पानी पी लीजिए। बहुत ही बढ़िया नुस्खा है। अगर आपको अचानक से ज़्यादा एसिडिटी हो रही है तो उस समय के लिए भी और लॉन्ग टर्म यूज़ के लिए भी बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव तरीका है। अगर आप रेगुलर इस्तेमाल करेंगे तो पुरानी से पुरानी गैस और पेट दर्द की शिकायत है, इंडाइजेशन की शिकायत हो सकती है, वह ठीक होनी शुरू हो जाएगी। इन दोनों ही चीज़ों को अगर आप साथ में इस्तेमाल करते हैं तो तो बल्ले बल्ले है आपकी, क्योंकि बहुत ही ज़्यादा बढ़िया आराम आपको मिलेंगे। बहुत ही जल्दी आपको आराम मिलना शुरू हो जाएगा और रेगुलर इस्तेमाल कर लेंगे पंद्रह दिन महीना भर तो परमानेंटली आपकी प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। इसको आपको दिन में दो टाइम इस्तेमाल करना है। खाना खाने के बाद, दोपहर का खाना खाने के बाद इसको आप ले सकते हैं। इसको आप रात का खाना खाने के बाद ले सकते हैं। दोस्तों, अजवाइन को इस्तेमाल करने से बहुत सारे लोग डरते भी हैं। बहुत सारे लोग सोचते हैं कि अजवाइन गर्म होती है, गर्मी के मौसम में इस्तेमाल नहीं करना है। ये बहुत से लोगों का मिजाज थोड़ा गर्म होता है, उन्हें लगता है कि अजवाइन खाएंगे तो वकर बॉडी में पड़ेगी। तो अगर आपको इतना ही कोई प्रॉब्लम है तो उस केस में आप अजवाइन को इस्तेमाल कर सकते हैं। इसको आप किसी भी मौसम में इस्तेमाल कर सकते हैं। अगर आपको प्रॉब्लम होती है, गर्मी ज़्यादा लगती है या अन्य कोई प्रॉब्लम हो रही है तो इसमें आप अजवाइन को आधा चम्मच है उससे कम भी कर सकते हैं।
और अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी है तो इसे लाइक ज़रूर कीजिए। चैनल पर अगर नए हैं और पहली बार वीडियो देखी है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। और अगला वीडियो किस टॉपिक पर बनाए ये ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताएं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Take care and bye.